ओम शान्ती आठ आठ दो हजार चौविस की साकार मुरली मीठे बच्चे बाप टीचर और सत्गुरू यह तीन अक्षर याद करूं तो अनेक शिफ्तें विशिष्टाएं आ जाएंगी प्रहश्न किन बच्चों के हर कदम में पदमों की कमाई जमा होती रहती है उत्तर जो अपना हर कदम सर्विस में बढ़ाते रहते वही पदमों की कमाई जमा करते अगर कोई बाबा की सर्विस में कदम नहीं उठाएंगे तो पदम कैसे पाएंगे सर्विस ही कदम में पदम देती है इसी से पदमा पदम पती ही बनते हो प्रहश्न किस राज को जानने की कारण तुम बच्चे सभी के कल्यानकारी बनते हो उत्तर बाबा ने हम बच्चों को यह राज समझाया है कि सभी की यह एक ही हट्टी है यहां सब को आना ही है यह बहुत गुई है राज है इस राज को जानने वाले बच्चे ही सब के कल्यान कारी बनते हैं ओम शांती रोहानी बाप के रोहानी बच्चे हैं रोहानी बाप के रोहानी बच्चे यह तो हर एक जानते होंगे कि बाबा हमारा बाप भी है टीचर भी है और सत्गुरू भी है बच्चे जानते हैं जानते हुए भी घड़ी घड़ी भूल जाते हैं यहां बैठे हो यहां जो बैठे हैं वह जानते तो होंगे न परन्त भूल जाते हैं दुनिया वाले तो बिलकुल नहीं जानते बाप कहते सर्फ यह तीन अक्षर भी याद कर रहे तो बहुत सर्विस कर सकते हैं प्रदर्शनियत वा मियूजियम में तुम्हारे पास बहुत आते हैं। घर में भी मित्रसमंदी आदी बहुत आते हैं। कोई भी आए तो समझाना चाहिए कि जिसको भगवान कहा जाता है वह बाबा भी है, टीचर भी है और सतगुरू भी है। यह याद हो तो भी ठीक और कोई की याद ना आए और कोई को तो ऐसे कहना सके तुम बच्चे जानते हो बाबा हमारा बाप भी है टीचर भी है और सतगुरू भी है कितना सहज है परन्तु कोई कोई की तो ऐसी पत्थर बुद्धी है जो यह तीन अक्षर भी बुद्धी में धारण नहीं कर सकते भूल जाते हैं बाबा हमको मनुश्य से देवता बनाते हैं क्योंकि बेहद का बाप है ना बेहद का बाप है तो जरूर बेहद का वर्षा ही देंगे बेहद का वर्षा है देवताओं के पास इतना सिर्फ याद करें तो घर में भी बहुत सर्विस कर सकते हैं परन्तु यह भी बھूल जाने के कारण किसको बता नहीं सकते घड़ी घड़ी भूल जाते हैं क्योंकि सारे कल्पे के भूले हुए हैं अब बाप समझाते हैं वास्तों में यह ज्ञान बहुत सिम्पल है बाकि याद की यात्रा से संपूर्ण बनना इसमें महनत है बाबा हमारा बाप भी है सिक्षा भी देते हैं वर्षा भी देते हैं पवित्र भी बनाते हैं क्योंकि पतित पावन बाप है सिर्फ कहते हैं कि सब को यही कहो कि मुझे याद करो बाबा की सर्विस में जरा भी कदम नहीं उठा तो कदम उठाए जाते हैं पदम तो उन्हों को मिलेगा ना यह भी बुद्धी कहती है पहले शूद्र को ब्रामन बनाना पड़े ब्रामन ही नहीं बनाएंगे तो क्या बनेंगे सर्विस तो चाहिए ना बच्चों को सर्विस को समचार भी इसलिए सुनाया जाता है कि टेम्पिटेशन हो सर्विस से ही पदम मिले हैं सिर्फ एक बात ही सुनाओ जो दुनिया में और कोई नहीं जानते बेहद का बाप बाप है परन्तु बाप कोई को पता नहीं है सिर्फ ऐसे ही गौड़ फादर कहते रहते वह टीचर है यह तो कोई की बुद्धी में नहीं होग स्टुडेंट की बुद्धी में हमेशा टीचर याद रहता है जो पूरी रीती नहीं पढ़ते उनको अनपढ़ा कहा जाता है बाबा कहते हर्जा नहीं है तुम कुछ भी ना पढ़े हुए यह तो समझ सकते हो ना कि हम भाई भाई है हमारा बाप बेहद का है बाप आते ही ह एक धर्म की स्थापना करने ब्रह्मा द्वारा करते हैं परन्तु लोग कुछ भी समझते नहीं है इश्वर अगर कभी ना आया हुआ होता तो उनको बुलाते ही क्योंकि हे लिबरेटर आओ है पतित पावन आओ जबकि पतित पावन को याद करते हैं फिर शास्त्र क्यों प स्वर्ग में कोई जा कैसे सकते जन्म तो यहां ही लेना है नई दुनिया और परानी दुनिया में फर्क तो है न इसको सत्योग थोड़े ही कहेंगे अब तो कल्योग है न मनुश्यों की तो बिलकुल पत्थर बुद्धी है जहां थोड़ा सुक देखते हैं तो स्वर्ग सम बाबा अक्षर भी ऐसा है जो उनसे वर्षे की खुश्बू जरूर आती है और भल कितना भी काका मामा आदी है परन्तु उनसे वर्षे की खुश्बू नहीं आती अंतरमुक हो विचार करना है कि बाप ठीक कहते हैं गुरू के पास कोई जायजाद होती नहीं वह तो दुनिया में जाना कितना सहज है हम सन्यास करते हैं सारी पुरानी स्रष्टी तमो प्रधान दुनिया का सत्यूग है नई दुनिया यह भी जानते हो नई दुनिया थी जरूर सब गाते हैं स्वर्ग कहा ही जाता है नई दुनिया को परन्त वो लोग सिर्फ कहने मात्र कह दे मन मनाभव इसमें सब आ जाता है परन्तु यह भी भूल जाते हैं पता नहीं बुद्धी में क्या-क्या याद रहता है नहीं तो रोज लिख कर दो की इतना समय हम किस अवस्ता में बैटे थे तुम बैटे हो बाप टीचर सत्गुरु के सामने तो वही याद आना चाहिए न स् आये तो थे वर्षा लेने परन्तु मिलता कुछ भी नहीं ऐसे ही कहेंगे न भल स्वर्ग में तो चलेंगे परन्तु वह कोई बड़ी बात थोड़े ही है यहाँ आये भल परन्तु पढ़े नहीं फिर स्वर्ग में तो जाएंगे न यहाँ तो बैटे हैं समझते हैं स्वर् स्कॉलर्शिप मिलती है बाप से उंचते उंच पद पाना है तो पुरुशार्थ करना पड़े पढ़ाई याद होगी तो 84 का चक्र भी याद आ जाएगा यहां बैठने से सब याद आना चाहिए परन्तु यह भी याद आता नहीं है अगर याद आए तो किसको सुनाएं भी चित्र तो सब के पास है शिव के चित्र पर तुम कोई को सुनाएंगे तो कभी गुस्ता नहीं करेंगे बोलो आओ तो हम आपको बताएं कि यह शिव बेहद का बाप है ना इनके साथ आपका क्या सम्मंद है ऐसे फालतु चित्र तो नहीं होगा शिव के लिए जरूर कहेंगे यह भगवान है भगवान तो निराकार ही होता है उनको बाप कहा जाता है वह सिक्षा भी देते हैं त पत्युक की स्थापना करते हैं वहां कल्युक का नाम निशान ही नहीं मनश्य कहां से आएंगे सर्विसे बल बच्चों को सारा दिन ख्याल चलते रहते हैं सर्विस नहीं करते तो समझा जाता है बुद्धी ही नहीं चलती जैसे बुद्धु बैठे हैं बाप को समझ नहीं सकते पतित पावन बाप को याद करने से ही वर्षा मिलेगा याद करते करते मरेंगे तो बाप की सब मिलकियत मिलेगी बेहद के बाप की मिलकियत है स्वर्ग बच्चों के पास वैज भी है घर में मित्र सम्मंदी आजी तो बहुत आते हैं कोई मारता है तो भी बहुत आते हैं, उन्हों की भी तुम बहुत अच्छी सर्विस कर सकते हों, शिय बाबा का चित्र तो बहुत अच्छा है, भल बड़ा ही रख दो, इसमें कोई कुछ कहेंगे नहीं, ऐसे नहीं कहेंगे, यह ब्रह्मा है, यह गुप्त, तुम गुप्त भ पुलो शिव बाबा को याद करो और किसी को याद नहीं करो शिव बाबा पतित पावन है वह कहते हैं मुझे याद करो तो तुम मेरे साथ आकर मिलेंगे तुम गुप्ति सर्विस कर सकते हो यह लक्ष्मी नारायन इस नौलेच से ही बने है कहिंगे श्यवाबा नराकार है वह कैसे आते हैं अरे तुम्हारी आत्मा भी तो नराकार है वह कैसे आती हैं वह भी उपर से आती है ना पाट बजाने यह भी बाप आकर समझाते हैं, बैल पर तो आना सके, बोलेगा कैसे, साधारन बुढ़े तन में आते, समझाने की भी बड़ी युक्ती चाहिए, कोई कहते तुम भक्ती नहीं करते हो, बोलो हम तो सब कुछ करते हैं, युक्ती से चलना होता है, किसको उठाने लिए सोचना च चाहिए, क्या युक्ती रचे, कोई को नाराज भी नहीं करना है, ग्रहस्त विवहार में रहते सिर्फ पवित्र रहना है, तुम कहते हो बाबा सर्विस नहीं मिलती है, अरे सर्विस तो बहुत कर सकते हो, गंगा जी पर जाकर बैठ जाओ, बोलो या पानी में सनान करने से क क्या होगा क्या पावन बन जाएंगे तुम तो भगवान को कहते हो धी पावन है यह ऐसी नदियां देर हैं बाप पतित-पावन न तो एक ही है यह पानी की नदियां तो सदैव है यह भावन बनाने के लिए आना पड़ता आते भी हैं पुरुषोत्तम संगम युक पर आकर पावन बनाते हैं, वहां कोई पतित होता नहीं, नाम ही है स्वर्ग नई दुनिया, अभी तो है पुरानी दुनिया, इस संगम युक का तुमको ही पता है और कोई समझ ना सके, बाप तो अनेक प्रकार की सर्विस की युक्त समझाते हैं, बुद्धू भी ना बनो, कहते हैं अमरनात पर भी कबूतर होते हैं, पिजन पैगाम पहचाते हैं, ऐसे नहीं प्रमात्म का पैगाम उपर से कबूतर लाएंगे, यह भी सिखलाते हैं, उनके पाव में लिखकर बादेंगे तो ले जाएगा, उनको सहज रीती दाना मिलता है, तो और कहां भटकने की दरकार नहीं, तुमको भी यहां दाना मिलता है, तुम्हारी बुद्धी में है विश्व की बादशाही, तो यहां से मिलती है, वह फिर समझते हैं, दाना यहां मिलता है, तो फिर हिर जाते हैं, तुम तो चैतन नहीं हो, तुमको अगर से देवता निकले, रतनों की थालिय भल कर ले आए, कहेंगे सत, अब समुदर से देवता कैसे निकलेंगे, समुदर में मनुष्य वा देवता रहते हैं क्या, कुछ भी समझते नहीं, जन्म जन्मांतर जूट ही पढ़ते पढ़ते सुनते रहते हैं, इसलिए कहते जूटी माया, सच्चे और जूटे संसार में कितना रात दिन का फर्क है, जूट बोलते बोलते इंसॉलवेंट बन पड़े हैं, तुम कितना युक्ती से समझाते हो, फिर भी कोटों में कोई-कोई बुद्धी में बैठता है, यह हैं बहुत सहज ग्यान और सहज योग, सच जूटे संसार में कितना रात दिन का फर्क है, जूट बोलते बोलते इंसॉलवेंट बन पड़े हैं, तुम कितना युक्ती से समझाते हो, फिर भी कोटों में कोई-कोई बुद्धी में बैठता हैं, यह हैं बहुत सहज ग्यान और सहज योग, बाप, टीचर, सत्गुरु क याद करने से उनकी शिफ्ते, विशेशताइब बुद्धी में आ जाएंगे, अपनी जाच करनी चाहिए, हम सब बाबा को याद करते हैं, वह और तरह बुद्धी जाती है, तुमारी बुद्धी को अभी समझ मिलती है, कितनी मीठी-मीठी बाते बाप समझाते हैं, युक् बुद्धी रचनी चाहिए, प्रह्मा के चितर पर बहुत पीछे पड़ते हैं, शिव का चितर देख कभी उड़ाएंगे नहीं, अरे यह तो आतमाओं का बाप है ना, तो बाप को याद करो, इनसे बहुतों को फायदा हो सकता है, इनको याद करने से तुम पतित से पावन बन जाएंगे, वह सब का बाप है, एक बाप के सिवाए कोई की याद नहीं आनी चाहिए, और संग तोड एक संग जोड़ना है, यह है किसकी कल्याण करने की युक्तियां, बाप को याद ही नहीं कर सकेंगे, तो पावन कैसे बनेंगे, घर में भी तुम बहुत सर्विस कर स बहुत मित्र संबंधी यादी तुमको मिलेंगे, बिन्ने बिन्ने युक्तियां रचो, बहुतों का कल्याण कर सकते हो, हट्टी तो एक ही है, और कोई हट्टी है नहीं, तो जाएंगे कहां, अच्छा मीठे मीठे सिकलिदे बच्चो प्रती, मात पिता, बाप दादा का या प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते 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 धारणा के लिए मुख्य सार, पहला ग्रहस्त विवहार में बहुत युक्ति से चलना है, कोई को भी नाराज नहीं करना है, पवित्र भी जरूर बनना है, दूसरा एक बाप से अविनाशी ज्यान रतनों का दाना ले, अपनी बुद्धी रूपी जोली भरवपूर रखनी है, बुद्धी को भटकाना नहीं है, पैगंबर बंद सबको बाप का पैगाम देना है, वरदान बेहद की वेराग्य व्रत्ती द्वारा सर्व लगावों से मुक्त रहने वाले सच्चे राज रिशी भव, बेहद की वेराग्य व्रत्ती द्वारा सर्व लगावों से मुक्त रहने वाले सच्चे राज रिशी भव, राज रिशी अर्थात एक तरफ राज दूसरे तरफ रिशी अर्थात बेहद के वेरागी अगर कहां भी चाहे अपने में, चाहे व्यक्ती में, चाहे वस्तु में कहां भी लगाओ है तो राज रिशी नहीं जिसका संकल्प मात्र भी थोड़ा लगाओ है उसको दो नाव में पाऊ हुए फिर ना यहां के रहेंगे न वहां के इसलिए राज रिशी बनो बेहद के वेरागी बनो अर्थात एक बाप दूसरा ना कोई यह पाट पक्का करो स्लोगन क्रोध अगनी रूप है जो खुद को भी जलाता है और दूसरों को भी जला देता है क्रोध अगनी रूप है जो खुद को भी जलाता है और दूसरों को भी जला देता है अच्छा, ओम शान्ती सुख सागर में गहरे उतर जाओं हुपल के नापल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिष्टियों ही दे ते रहों बाबा